ए बी जनकारी एजुकेशनल यूटूब चाइनल में पुना आपका एक परफ्षी स्वागत है मैं हूँ सुनिल सिंग और आज किस वीडियो में मैं बताऊंगा कि एस टीटी की परिच्छा जो अभिरद हुई है जो 28 जनौरी के हुई थी वह परिच्छा अब कब होगी जी हां बहुत सरे विद्यार्थी कमेंट के हुए है हमारे चाइनल पर वाट्से पर भी कि एस टीटी की परिच्छा के बारे में क्या आपडेट जनकारी है तो हमने को बताने जा रहा हूं आपको बताते चलें कि यह परिच्छा होने वाली नहीं थी क्योंकि अगर्फ होना होता तो उसी समय जो पेपर लिख हुआ था उसी समय परिख्छा रद हो जाती लेकिन करोणा वारस के चलते धां देजिएगा हरेग देश के हरेग राजियों की ठीटिता नहीं है बिहार के तो इसी स्थिति में आप जानते हैं कि इसकी आयं आए कपने है तो काफी आय कम होने करण बिहार की इसिति भी P says डिबाड़ल हो चुकी है और सरकार जानती है कि अगर यह result आ जाता है और हालही में चुनाव होने वाला है तो निशीत त्रूप से यह सरकार पर दबाव बनाएंगे भेकेंसी निकालने के लिए इसी को देखते हुए सरकार ने इस नियोजन में सहायक होने वाली समस्या है कि परिच्छा कब होगी तो जिस तिन रध हुआ था उस तिन एक दो पेपर के किसी संस्क्राण में निकाला गया था कि जुन या जूलाई में हो सकती है सब्सक्राइब के परिच्छा लेकिन आज बिहार बोर्ड की अधक्ष बिहार अस्कूल इग्जानेशन बोर्ड के अधक्ष अनंत की शोर असपस्टूप से कह दिया है कि जब तक क्रोना वारस के प्रकुप समाप्त नहीं हो जाता तब तक जो एस टीटी की परिच्छा का ह सब्सक्राइब करोना संभब नहीं है लाख हो से ज़्यादा इसमें परिच्छार्थी हैं सभी परिच्छार्थियों को ब्यवस्था करना सोशल डिस्टेंसिंग के अमसार यानिकी बेंचों कि संख्या होगी रूमों के संख्या जादा होगी आने-जाने में परिशुभध कोरोना वाइरस के प्रकुप समाप्त नहीं हो जाता तब तक जो होना बिल्कुल ही असंभव है तो इस परकार जो है आपको असपष्ट हो गया कि होने नहीं होने जा रही है गया हूई तक सरकार और अभी तक स स्रुकार के पहले वाला होगा या कुसुस में चेंज होगा यूँकि बिहार में जो भी नियोजन होता है सरकारी नुकरी होती है खासकर सिक्षक की तो हमेशा जो है साधी नो कुछ नियम बदलता रहता है और आज के डेट में तो लॉक्डाण के चलते जो है एक सही धांग से मीटिंग भी नहीं हो सकती है स आपके फिल्ष को काम है इसके बाद परिच्छा में भी डिस्टेंस रखना है तो हुफ्कूल का सिलेक्षन भी ज्यादा करना हoga इसके बाद जो है घारी का भी है आने जाने में समस्या है कोई किसन अधान काहिए इस दिल्ली में हो पाएगा तो इस प्रकार जो है आपकी परिच्छा जो है जनुरी से पहले संभव नहीं है लेकिन एक बात और बताना चाहते हैं कि परिच्छा कभी वह जनुरी में हो दिसंबर में हो या होली बाद हो परिच्छा तो हो गई हो इसलिए आप उसकी चीनता ना करें क्यों सरक कार के काम है कि परिच्छा को लेगी कैसे लेगी क्या लेगी आप वी द्यार्थी है और आपका एक ही काम है कि परिच्छा के इंकिन प्रकरण किसी तरह त्यारी प्रारंब कर देना अगर आप अभी से प्रारंब कर देते हैं त्यारी एस्टेट का तो निशीत रूप से लाएंगे उनको उतना ही नमबर मिलेगा जो 95% लाएंगे उनको उतना ही अलग अलग परसेंटेज पर अलग अलग उसका वेटेज है तो इस प्रकार आप अभी भी लग रहा कि त्यारी नहीं है या परिछा तो निशित रूप से होगी तो आप जो है हमारे इस चैनल पर एबी जनकारी जिसका नाम है अल बीर जनकारी इसको अभी लाइक किजिए और बेल आइकोन को अल अवस्क कर देगा जब तक अल नहीं करेंग क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से सभी विद्यार्थियों को बीजट से समन्धित, सीटेट से समन्धित और स्टेट से समन्धित, सभी पार्ठकराम का स्रिलेबस के उसार उसके जो कुछे जाते हैं उस सभी इसको उपरव्द कराएंगे और उसके लिए यहीं करना होगा कि कि आपको हमारे चैनल से जोनाव होगा आप हमारे फेसबुक पड़ बीजनकारी और हमारे टेलिग्राम को लाइक कर लीजिया और वहां से भी आपको BAT सम्मान्धित, DAT सम्मान्धित और CAT और खासकर ASTAT सम्मान्धित जनकारी आपको मिलती रहेगी तो पुर्णा आपको परिविट प्रकारते हैं, एकर ASTAT के त्यारी करना चाहते हैं, तो आप हमारे चाहिए पुराना से लेवस और मुझे उमीद है कि उसमें कुछी प्रकार का छेड़ छाड़ नहीं होगा, पुराना से लेवस से ही परिछे होंगे, जो होने वाला है, क्यों कोहीं ASTAT में भी लगभग लागू है, और उसमें यहीं होता है ASTAT में, हाई स्कूल सिख्छक में, या 10 परस्टू में के डेढ़ सो नमर के प्रस्णद जो है, आपका आपका teacher up to shift test होता है, जान दिञें बाद 500 प्रस्णद होगे, उसमें से 50 अंक के 50 अंक होोंगे, वो teacher up to shift test होता है इसमें ही पूछ सकता है, इसके बाद समसमाई की पूछ सकता है पतलब उसे कोई systematic नहीं है कि किस से कीतना पूछेगा वो fix है कि वो 50 आंक जो है general GK, GS, science, arts किसी से भी पूछ सकता है, math, पूछ सकता है, परेवरान पूछ सकता है, समसमाई की पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है, और जो बचा, जो बचा, जो बचा 50 तो यह हो गया teacher attitude और बचा says, तो social science के लिए बता रहे हैं कि social science में आपको 100 आंक पूछे जाएंगे, आपके subject से वो भी BA थी, जो आपका subject है matrix में, उसी के हिस आप से पूछ रहेंगे, और वो subject का selection होता है, असनातक से, पतलब कि असनातक में जैसे हम आज हम social science को बता रहे हैं, social science में चार subject है, तो उसे चार subject में से, दो ही subject को जो है त्यार किया जाता है, तो इस साल भी, अगर आपका भी से social science है, तो चार subject है, history, economics, जगरफी और political science, उसमें से किसी दो ही बीशे को पढ़ना होगा, और इस प्रकार आप अभी से त्यारी करते हैं, तो निशित रूप से, आप estate जो है, एक अच्छे नंबर से पास करेंगे, और आज की rate में इतने विद्यार्थी पास हो चुके हैं, कि जब तक आपका मिधा अंक ज्यादा आते हैं, तब तक आपको जो है, estate पास करने से, और बीट करने से कोई फाइदा जो है, नहीं है, इस प्रकार जो है, आपके estate के त्यारी करना चाहते हैं, तो आज ही से हमारे चैनल से जोड़ जाईए, और निश्चित रूप सागर इस चैनल से सूस से अन तक सभी वीडियो देखते हैं, तो आपके अंक जो है, 90% से ज़्यादा आएंगे, इसी के साथ इसे हम वीडियो के समापन कर रहे हैं, और अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि जो है, इसका syllabus क्या है, कौन subject में कितना अंक से पुछे जाते हैं, क्या क्या पुछे जाते हैं, इस प्रकार सब्सक्राइब कर रहे हैं, और अगले वीडियो में नई जनकारी के साथ नई जनकारी लेकर आएंगे, तब तक के लिए हम इसे वीडियो के समापन कर रहे हैं, जय हिन जय भारा